हेलो एवरीवन स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम रसायन विज्ञान JET 2024 के पेपर के बारे में डिस्कस करेंगे, जिसमें कौन-कौन से क्वेश्चन आए हैं और उसका जो राइट आंसर क्या है वो हम पूरा डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे हम जो 2004 से लेकर 2018 तक जितने भी JET के पेपर, एग्रीकल्चर, बायोलॉजी और कैमेस्ट्री के पेपर है वो सभी सोल्व करवाएंगे। तो चलिए वीडियो के अंदर हम डिस्कस कर लेते हैं कि कैसे डाउनलोड होगा, किस तरह से क्वेश्चन है वो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट में क्वेश्चन होगा कि बेरिलियम सल्फेट, देखिए बेरिलियम सल्फेट का सूत्र क्या है, बी ए SO फोर। तो यहाँ पे बी बेरिलियम सल्फेट का बोला गया है कि बेरिलियम सल्फेट का विलेयता गुणनफल, यानी जो विलेयता गुणनफल है वो एक इंटू दस की पावर माइनस दस है, यानी कि माइनस दस मोल लीटर माइनस है। तो इसकी जल में प्रति लीटर विलेयता होगी बी SO फोर का अणुभार है वो दो सौ तैंतीस है। तो यहाँ पे जो आंसर है वो दो नंबर राइट आंसर होगा, दो सौ तैंतीस पॉइंट दस की घात माइनस तीन ग्राम होगी। तो इसमें हम अभी आप सभी को पेपर सोल्व करवा रहे हैं, इसके लिए मैंने आप सभी को बायो कैमेस्ट्री की क्लास स्टार्ट कर दी गई है। तो आप सभी के लिए ऑनलाइन क्लासों में सब डिस्कस किया जाएगा कि कौन-कौन से सिस्टम है, किस तरह से कौन से टॉपिक आपके इम्पोर्टेंट है, कौन से नहीं है, वो सारा जानेंगे। आगे है दस एम एल दस की power minus two N H two S O four में मिलाकर उसका आयतन एक लीटर कर दिया जाए तो इस विलयन में पी ओ एच होगा, यानी कि पी ओ एच कितना होगा, तो पी ओ एच है वो दस होगा। कितना होगा, दस एम एल है तो दस एम एल ही रहेगा, ज़्यादा कम ज़्यादा नहीं होगा। निम्नलिखित में से वह यौगिक बताइए जिसमें प्रत्येक कार्बन परमाणु में छियासठ पॉइंट सात पी कक्षक के यानी कि गुण पाए जाते हैं, पी कक्षक के गुण पाए जाते हैं, तो वो दो नंबर, यानी कि यहाँ पे जो राइट आंसर है वो हो गए C H two double bond C double bond C H. यहाँ पे जो आंसर है वो होगा सेकंड आंसर। अब बात करें नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन पे, तो फोर्थ क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन से यौगिक का रंजत चूर्ण के साथ गर्म करने पर एसिटिलीन बनती है, एसिटिलीन बनती है, उस चार नंबर का आंसर होगा वो होगा यहाँ पे C H I three, C H I three right answer होगा तीन नंबर। अब आगे बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से सर्वाधिक क्षारीय प्रकृति दर्शाने वाला यौगिक है, तो निम्नलिखित में से कौन सा क्षारीय प्रकृति दिखाता है सर्वाधिक, वो दिखाता है होल्थराइज सी एच थ्री होल्थराइज टू और एन एच। यहाँ पे जो राइट आंसर है वो थर्ड आंसर होगा। अब बात करें यहाँ पे हाइड्रोजन परमाणु के एल कक्षक के इलेक्ट्रॉन में स्थिति यानी स्थितिज ऊर्जा का मान होगा, स्थिति ऊर्जा का मान होगा, तो छः नंबर का आंसर है वो होगा माइनस तीन पॉइंट चार ई वी होगा। यहाँ पे फोर आंसर है वो राइट होगा। आगे बढ़ने से पहले सभी से रिक्वेस्ट है, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर लीजिए। जब भी एग्रीकल्चर की ऑनलाइन क्लासें और साथ में एग्रीकल्चर की लेटेस्ट न्यूज़ आएगी, आप सभी को नोटिफिकेशन मिल जाएगा। हमारा ऑफिशियल चैनल है वो agri by Manoj YouTube channel name है, तो आप सभी उसी चैनल को ही सर्च कीजिएगा और उसी पे ही आप सभी को ऑनलाइन क्लासें मिलेगी। तो सात नंबर क्वेश्चन है कि यदि तत्व एम यानी कि जो तत्व एम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ तीन यानी कि जो फर्स्ट में दो है, तीसरे में हाँ दूसरे में आठ है और तीसरे में तीन, तो यहाँ पे पूछा है कि तथा ए का दो आठ सात है तो बनने वाले यौगिक का सूत्र क्या होगा। तो यहाँ पे एम का और यहाँ पे ए का बताया गया है, तो इनमें जो यौगिक है उसका यानी कि यौगिक का सूत्र कौन सा बनेगा। तो सात नंबर का आंसर है वो चार नंबर आंसर होगा, यहाँ पे होगा एम ए थ्री, यहाँ पे आंसर है वो फोर्थ होगा राइट। अब बात करें यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सोडियम फार्मेट और सोडा लाइम को गर्म करने पर जो प्राप्त होती है, यानी कि जो सोडम सोडियम फार्मेट और सोडियम लाइम को गर्म करने पर जो प्राप्त होती है उसे आ, क्या कहा जाता है, उसे आ, हाइड्रोजन कहा जाता है, हाइड्रोजन कहा जाता है। ये एक आंसर है वो राइट होगा। आगे बात करते हैं कि वह एल्कीन बताइए जिसका ओजोनीकरण के लिए केवल प्रोपिकिन, दोबारा से क्वेश्चन सुनिए कि वह एल्कीन बताइए जिसके ओजोनीकरण के लिए केवल प्रोपेनिन प्रोपेनॉन प्राप्त होती है, प्रोपेनॉन प्राप्त होती है। तो यहाँ पे आंसर है वो होगा दो, यानी कि प्रोपेनॉन है वो दो two three di methyl but two ene प्राप्त होगा। तो यहाँ पे आंसर है वो सेकंड राइट आंसर होगा। आगे है यहाँ पे कि प्राकृतिक रबर का बहुलक है, प्राकृतिक जो रबर है उसका बहुलक क्या होगा, तो वो आइसोप्रो आइसोप्रीन होगा। यहाँ पे फोर्थ आंसर है वो राइट आंसर होगा। सी एच टू ओ में कार्बन परमाणु की ऑक्सीकरण अंक है, सी एच टू ओ के अंदर जो कार्बन परमाणु की पूछा गया अंक ऑक्सीकरण अंक कितना है, तो यहाँ पे उसके बारे में डिस्कस किया है। तो चलिए हम बात कर लेते हैं इसके आंसर की। तो आंसर यहाँ पे होगा ग्यारह नंबर का फोर्थ नंबर, यानी कि शून्य, ग्यारह नंबर का आंसर होगा शून्य, यानी कि C H two O carbon जो कार्बन परमाणु ऑक्सीकरण अंक है वो शून्य होगा। नेक्स्ट में कि ठंडे जल में कौन सा तत्व क्रिया करता है, तो ठंडे जल के अंदर जो क्रिया करता है वो एन ए यानी कि सोडियम कार्य क्रिया करता है। आगे है यहाँ पे आगे नेक्स्ट में मस्टर्ड गैस प्राप्त की जाती है, तो मस्टर्ड गैस है वो किससे प्राप्त की जाती है, तो वो प्राप्त की जाती है वो सल्फर क्लोराइड, यहाँ यहाँ पे आंसर है सल्फर क्लोराइड और इथाइलिन की क्रिया द्वारा की जाती है। तो यहाँ पे सी आंसर है वो राइट होगा। आगे फोर्थ चौदह नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा उत्पाद प्राप्त होगा जब इथिलीन यानी कि इथिलीन को बायर अभिकर्मक से क्रिया कराई जाती है, बायर अभिकर्मक से अभिक्रिया करवाई जाती है तो उसे जो कौन सा यौगिक प्राप्त होता है उसके बारे में पूछा है, तो चौदह नंबर का आंसर है वो होगा यहाँ पे C H two O H dot यानी कि पॉइंट या dot C H two O H, यानी कि सेम ही सूत्र प्राप्त होगा, सी एच टू यहाँ पे सेकंड आंसर है वो होगा। अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में, तो नेक्स्ट पंद्रह नंबर क्वेश्चन है। आगे बढ़ने से पहले आप सभी स्टूडेंट्स को बता देता हूं कि इस PDF को डाउनलोड करने का लिंक है वो आप सभी को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। इसके साथ में ही आप सभी ऑनलाइन टेस्ट भी लगा सकते हो, उसका लिंक भी दे दूंगा मैं आप सभी को, तो वहां से जाकर आप सभी PDF है वो डाउनलोड कर सकते हो। आपको वहाँ से जाके सभी PDF है, ICAR के old paper है, उसके साथ में अदर भी old paper है यानी BHU के भी हैं, और उसके साथ में ही आपके साथ JET के भी old paper अपलोड किए हुए हैं, तो वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। अब बात करें कि पंद्रह नंबर हीलियम प्लस यानी कि हीलियम के अंदर जो प्लस लगा हुआ है एच ई के प्लस के तीसरे और चौथे कक्ष में इलेक्ट्रॉनिक की गति का अनुपात होगा, यानी कि हीलियम के अंदर जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास का पूछा है तो यहाँ पे होगा चार अनुपात तीन होगा, यानी कि तीसरे और चौथे के अंदर तीसरे में तो चार होंगे और चौथे में तीन, यानी कि इस हिसाब से इलेक्ट्रॉनिक का विन्यास यानी कि गति का अनुपात होगा चार अनुपात तीन होगा। अब सोलह नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पे सोलह नंबर का होगा वन प्लस वन और प्लस टू का ऑक्सीकरण अंक दर्शाने वाला तत्व है, तो प्लस वन और प्लस टू का अंक जो ऑक्सीकरण अंक दर्शाने वाला तत्व है वो कौन सा होगा, तो वहाँ पे तीन नंबर कॉपर होगा, राइट आंसर है वो कॉपर होगा। अब आगे बात करते हैं कि आयनिक गुणों को बढ़ाते क्रम में यानी कि बढ़ते क्रम में सही क्रम को दर्शाता है, यानी कि बढ़ते क्रम में कौन सा सही दर्शाता है, तो वो दर्शाता है B E C L two, फिर उसके बाद में M G C L two, फिर उसके बाद में आता है सी ए सी एल टू और उसके बाद में आता है B A C L two. आप सभी को बता देता हूँ कि ये जो चिन्ह है उसके बारे में मैंने आप सभी को पहले भी दो तीन क्लासों में समझाया हुआ है, तो आप सभी मेरी पुरानी वाली क्लासें देखिए। यहाँ पे हम ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पे इतना टाइम नहीं है हमारे पास में। अगर आप थोड़ा सा टॉपिक समझा देता हूँ कि यहाँ पे ये छोटे का निशान दिया गया है और इस तरह का होता है तो वो बड़े का निशान होता है। अठारह नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन स्नेही अभिकर्मक में होना आवश्यक है, इनकी स्नेही अभिकर्मक में होना आवश्यक है, तो वो कौन सा होगा, तो वो होगा यहाँ पे अठारह नंबर का आंसर है वो फोर्थ, एक कक्षक खाली होगा। नेक्स्ट में है कि निम्नलिखित में से किस पदार्थ में वाष्पीकरण की मात्रा उच्च होगी, तो वो होगी यहाँ पे टू टू डाई मिथाइल प्रोपेन होगा, राइट आंसर है वो फोर्थ होगा, यहाँ पे टू टू डाई मिथाइल प्रोपेन होगा। आप सभी को बता देता हूँ कि जो JET के जो पेपर होते हैं उस सभी में JET जो एग्रीकल्चर बायोलॉजी और कैमेस्ट्री है उसके चालीस चालीस क्वेश्चन आते हैं, तो यहाँ पे आप सभी के चालीस क्वेश्चन हैं। तो यहाँ पे उसके बाद में बीस नंबर क्वेश्चन है कि C H three होल्थराइज C C sorry C S three होल्थराइज थ्री C M G B R की डी टू ओ यानी कि भारी जल का सूत्र है बी डी टू ओ, तो डी टू ओ के साथ क्रिया करवाने पर प्राप्त होता है। तो डी टू ओ के साथ क्रिया करवाने पर क्या प्राप्त होता है, तो वो होता है C H three whole thrice C H, sorry दोबारा से सुनिए, C H three whole thrice three C D प्राप्त होगा। यहाँ पे एक आंसर है वो राइट आंसर होगा, कौन सा, एक नंबर आंसर है वो राइट होगा। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है यहाँ पे कि प्रभावित करने पर, जो प्रभावित करने पर निम्नलिखित लवणों का अवशेषण होता है, अवशेषण, अवक्षेपण होता है, सॉरी अवक्षेपण होता होगा। तो अवक्षेपण कौन सा होगा, आप सभी इस क्वेश्चन का आंसर है वो कमेंट कीजिए। वो हमारे क्लास का पार्ट वन है, इस वीडियो में हम पार्ट टू है वो जल्द ही लेके आएंगे, तो आप सभी चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, ताकि जब भी ये Online class होगी और सेकेंड पार्ट आएगा तब आप सभी मिल सकेंगे।